Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं प्रीति, Preeti ki rasoi में आप सभी का स्वागत करती हूं। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं पानी पूरी की रेसिपी। पानी पूरी कैसे घर पर बनाया जाता है उसकी सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो चलिए सबसे पहले हम पानी पूरी के लिए आलू और मटर को बॉयल कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी पीली वाली मटर को मैंने डाल दिया कुकर के अंदर में। ये फूला हुआ है, रात पर मैंने पानी में भिगो करके फुला लिया था। और साथ में एक कटोरी मैं यहाँ पर काले चने को डाल रही हूँ कुकर के अंदर में, फूले हुए काले चने हैं। और साथ में डाल देंगे छः आलू को, मैंने छिलका हटा लिया है आलू में से छील करके। साथ में डाल देंगे चार हरी मिर्ची को। अब यहाँ पर पानी को डाल करके हम थोड़ा सा नमक को ऐड कर देंगे और ढक्कन लगा करके इसमें सीटी लगा लेंगे। इन्हें हम बॉयल कर लेंगे सभी चीज़ों को। जब तक हमारा कुकर में सीटी आ रहा है तब तक यहाँ पर पानी पूरी का डो बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी सूजी को लिया है। तो ये एकदम मोटी वाली सूजी है। आप यहाँ पर मोटी वाली सूजी का यूज़ करेंगे तो बहुत बढ़िया पानी पूरी बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर डाल देंगे। इसके बाद हम डाल देंगे डेढ़ चम्मच चावल का आटा। इससे हमारा जो पानी पूरी है क्रिस्पी बनेगा। और देखिए यहाँ पर फ्रेंड, मैंने एक पिंच मीठा वाला जो सोडा होता है उसे मैं डाल रही हूँ यहाँ पर, बस थोड़ा सा ही डालें। और थोड़ा सा मैं नमक को डाल रही हूँ। और मैंने एक कलछी में दो चम्मच रिफाइंड ऑयल को गर्म कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल को। रिफाइंड ऑयल डालने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ऑयल हमारा गर्म है तो इसीलिए मैं चम्मच का इस यूज़ कर रही हूँ। जब ये ठंडा हो जाएगा तो मैं हाथ से अच्छे तरीके से रब करते हुए मिक्स कर लूँगी सारी चीज़ों को। तो ये देखिए आपस में सभी चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया हाथ से। अब यहाँ पर मैंने लिया है इस कप के नाप से एक कप पानी। ये नॉर्मल पानी है, ये फ्रिज की पानी नहीं है, ना ही गर्म पानी है, बस नॉर्मल पानी से हम इसका डो लगाएंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसे गूँथेंगे। तो अभी हमें थोड़ा सा हार्ड ही गूँथना है, बाद में हम फिर से हम इसे गूँथेंगे क्योंकि सूजी हमारा फूलेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने अभी इस तरीके से गूँथ लिया है। इसे हम गोल गोल करके हम बीस मिनट तक फूलने के लिए छोड़ देंगे ढक्कन लगा के। इस तरीके के बॉल को रख दिया है मैंने ढक करके।
तो देखिए पंद्रह बीस मिनट जब तक हमारा सूजी फूल रहा है तब तक हम यहाँ पर इमली का पानी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार घंटे पहले ही इमली को भिगो करके रख लिया था पानी में। अब इसे हम छलनी में इस तरीके से हाथों से मसल करके डाल देंगे और इसी तरीके से रगड़ते हुए सारा पानी निचोड़ करके इस पतीले में निकाल लेंगे। तो देखिए इमली का पानी निकल गया है, तो थोड़ा पानी और डाल दिया है मैंने, तो साइड में रख दिया है मैंने। अब यहाँ पर जो पानी पूरी का मसाला है पानी में डालने के लिए वो तैयार कर लेते हैं। तो एक चम्मच जीरा, एक चम्मच धनिया, पाँच से सात दाने काली मिर्च के, चार सूखी लाल मिर्च को मैंने डाल करके इसे रोस्ट कर लिया है। तो ये अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। तो अब हम इसे कूट लेंगे। तो दरदरा सा कूटना है, तो आप चाहें तो मिक्सर जार में डाल के भी क्रश कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ों को इसके अंदर में डाल देंगे और इस तरीके से हम कूट लेंगे। तो अच्छे से कूट जाता है ये, ठंडा करके कूटेंगे तो जल्दी सा ये दरदरा सा देखिए ये कूट करके तैयार हो जाएगा। तो पानी पूरी का जो पानी में मसाला बनता है वो तैयार हो चुका है हमारा। जो यहाँ पर मैंने इमली का जो पानी निचोड़ करके रखा था और भी पानी को मैंने डाल दिया है और उसमें कूटे हुए मसाले को मैंने डाल दिया है और स्वाद के अनुसार नमक और ब्लैक salt को मैंने डाला है आधा चम्मच। और यहाँ पर डाल रही हूँ मैं एक पैकेट जलजीरा पाउडर को, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है फ्रेंड, ज़रूर डालिएगा। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर red chili powder को डाला है। तो तीखा वाला सूखी लाल मिर्च को मैंने डाला है, तो ये बहुत तीखा हो गया है, तो मैंने थोड़ा सा ही red chili powder को डाला है। और साथ में डाल देंगे हरा धनिया और पुदीने के पत्ते को मैंने चॉप करके रख लिया था, थोड़ा थोड़ा डाल देंगे और थोड़ा सा हम बचा लेंगे। आलू में भी, आलू का जो chokha हम बनाएंगे उस उसमें डालेंगे। तो अब मैं चख के बताती हूँ, बहुत टेस्टी पानी बनके तैयार हुआ है पानी पूरी का फ्रेंड। तो पानी पूरी का पानी हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए कुकर की तरफ, इसमें अच्छे से सीटी आ गया है और आलू और सभी चीज़ें हमारा अच्छे से बॉयल हो गया है। मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ कि अच्छे से हमारा chana और मटर पका है कि नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से पक गया है और मिर्ची भी हमारा बॉयल हो गया है। इसे मैं काट करके डालूँगी। तो चलिए पानी पूरी का जो है chokha हम बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस बर्तन में सारे आलू को निकाल लिया है और दाल घोटने वाला से मैं यहाँ पर मैश कर रही हूँ। तो इस तरीके से आलू को मैश कर लेना है, बिल्कुल फाइन मैश नहीं करना है, बस थोड़ा सा आलू दरदरा सा ही रहना चाहिए। और यहाँ पर मैंने डाल दिया आलू के अंदर में chana मटर को और साथ में कटे हुए प्याज को और काट करके मैंने हरी मिर्ची को डाल दिया जो बॉयल करके रखा था। और यहाँ पर मैंने दो चम्मच जो मैंने मसाला बना के तैयार किया था उसे मैंने डाल दिया है और रेगुलर वाला आधा चम्मच red chili powder और कश्मीरी red chili powder को मैंने डाल दिया है आधा चम्मच।
और स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है मैंने। और बचा के जो मैंने रखा था हरा धनिया और पुदीना के पत्ते को, उसे मैंने डाल दिया है। और साथ में यहाँ पर डाल दिया है मैंने दो चम्मच पानी पूरी के पानी जो मैंने बनाया था उसे मैंने डाल दिया है। और एक चम्मच जीरा पाउडर को डाल दिया है। सभी चीज़ों को आपस में अच्छी तरीके से हम हाथ से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारा जो पानी पूरी का chokha है बिल्कुल तैयार हो गया है। और फिर से वापस चलते हैं हम पानी पूरी की पूरी बनाने के लिए। यहाँ पर देखिए पंद्रह मिनट हो गए थे तो मैंने ढक्कन हटा दिया और फिर से मैं इस तरीके से हाथ से मसल करके मैं गूँथ रही हूँ आटे को। और थोड़ा सा पानी को मैं डाल रही हूँ, थोड़ा सा ये हार्ड हो गया था तो इस तरीके से थोड़ा सा पानी डाल करके इसे सॉफ्ट कर लेंगे। तो अच्छे से मसल करके हाथ से हम इसे सॉफ्ट कर लेंगे और चार से पाँच बार इस तरीके से तोड़ करके आपस में मिक्स करेंगे। तो इस तरीके से तोड़ करके आटा का डो तैयार करेंगे तो ये सभी आपस में मिक्स हो जाएँगे अच्छे तरीके से पानी पूरी का आटा। तो इस तरीके से देखिए तीन लोई हमारा तैयार हो गया है पानी पूरी का। तो इस तरीके से गोल गोल कर लेंगे हथेली में और इसे हम बेल लेंगे। अब हमारा आटा सूखे नहीं, इसके लिए मैंने एक कपड़ा को भिंगा करके आटे के ऊपर में ढक देंगे। और देखिए इसी तरीके से आपको भी कर लेना है, नहीं तो इस ये जो है आटा हमारा सूख जाएगा। तो इसी तरीके से इसमें मॉइस्चर बना रहे, इसीलिए गीले कपड़े से ढक करके रखें। अब मैं यहाँ पर एक लोई को निकाल करके इस तरीके से बेल रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मैंने मैदा को लिया है साइड में, थोड़ा सा बेलने के बाद मैदे को दोनों साइड हम थोड़ा थोड़ा छिड़कते हुए हम पानी पूरी का पूरी बेल करके तैयार करेंगे। तो पानी पूरी का जो पूरी होता है वो पतला होता है, तो आप जब तक ये ट्रांसपेरेंट सा ना हो जाए हमें उतना बेलना है। तो जितना आप पतला बेलेंगे उतना ही अच्छा पानी पूरी बनकर तैयार होगा। एकदम ज़्यादा पतला भी ना कर दें, बस ट्रांसपेरेंट सा दिखने लगेगा, बस हमें उतना ही बेलना है, इस तरीके का होना चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से पांच पूरी हमारे कट करके निकल गए हैं। मैंने इस गिलास के नाप से पूरी को बनाया है, आपको जिससे सुविधा हो उससे बना करके तैयार करें। तो हमारा यहाँ पर पूरी कट गया है, तो अब हम फिर से इसे बेलेंगे और पतला करेंगे। तो इस तरीके से जो काट करके रखते हैं ना, तो थोड़ा सा मोटा ही रहता है, तो उसे हम थोड़ा सा पतला कर लेंगे तो अच्छा पानी पूरी बनेगा। तो देखिए एक पूरी का जो है पानी पूरी हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो दूसरा भी लोई निकाल करके हम इस तरीके से काट करके तैयार कर लेंगे। जो बचा हुआ आटा जो निकलेगा उसे हम फिर बेलने में यूज़ कर लेंगे। तो ये इस तरीके से सारे पूरियों को हम बेल करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा दूसरे बार भी पूरी बेल करके तैयार हो गया है। तो मैंने यहाँ पर गीले कपड़े पर ही मैंने पूरियों को बेल करके रखा है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल भी मॉइस्चर उड़ना नहीं चाहिए पूरी में से। मॉइस्चर बना रहेगा तो पानी पूरी बहुत अच्छे तरीके से फूलेगा। तो तेल गर्म हो गया था तो सारे पूरी को हम इस तरीके से थोड़ा थोड़ा डाल करके हम तल लेंगे। तो ये देखिए, एक भी पूरी हमारा ऐसा नहीं है जो कि नहीं फूल रहा है। जैसे ही मैं तेल में डाल रही हूँ, तेल अच्छा सा गर्म होना चाहिए फ्रेंड, ये ध्यान रखिएगा। पहले तेज़ आंच पर तेल को गर्म कर लें, तेल में से धुआं उठने लगे, फिर आप आंच को थोड़ा सा मध्यम कर दें। तो इस तरीके से देखिए, लाल होने तक हम गोलगप्पे की पूरी को हम तल करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, एक बैच हमारा हो गया तो मैं दूसरे बैच में भी डाल रही हूँ। तो मैं यहाँ पर चार पूरी, पाँच पूरी करके तल रही हूँ, ज़्यादा डाल नहीं रही हूँ, नहीं तो पूरी हमारा जो है फूलेगा नहीं। तो थोड़ा थोड़ा करके ही आप पूरी को तले। तो ये देखिए, दूसरे बैच में भी हमारा पूरी बिल्कुल फूला फूला ही बनकर तैयार हुआ है। एक पूरी ऐसा नहीं है जो नहीं फूला है फ्रेंड। तो हमारा सारा गोलगप्पा बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड, एकदम यमी यमी है। आपको भी देखकर मुंह में पानी आ जाएगा फ्रेंड। मैं तोड़ करके भी आपको दिखाऊंगी कितना क्रिस्पी बना है। तो यहाँ पर मैंने आलू का chokha और पानी को रख लिया है साथ में। अब मैं इसे तोड़ करके भी आपको दिखाऊंगी कि कितना क्रिस्पी बना है। तो ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा, जैसे आप मार्केट में खाते हो ठेले वाले के यहाँ, बिल्कुल वैसे ही हमारा पानी पूरी बनकर तैयार हुआ है। अब मैं इसकी आवाज़ भी आपको सुनाऊंगी, ये सुनिए। तो आपने सुना ना फ्रेंड, कितना अच्छा हमारा पानी पूरी बना है। तो आप भी ज़रूर घर पर ट्राई कीजिए, मेरे इस तरीके से बना करके देखिए, आप एकदम परफेक्ट पानी पूरी घर पर बना सकते हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बाहर से भी ज़्यादा टेस्टी पानी पूरी घर पर बनता है गाइस, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैं आपको खा करके भी बताती हूँ, बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही यम्मी है। सारा का सारा तो आप ही ख़त्म कर दोगे, मेरी ये गारंटी है। बहुत ही मज़े की बनी है, चटपटा सा तीखा सा पानी पूरी हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो I hope friend आप भी ज़रूर घर पर ट्राई करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन बटन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली नई नई रेसिपी की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Take care, bye bye, thanks for watching my video.